नमस्कार दोस्तों, मैं रितेश वासन आज की वीडियो में सिखाने वाला हूँ फुल नॉलेज एक्सेल के बारे में कि आप मोबाइल के अंदर एक्सेल कैसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे और सीख पाएंगे और आसानी से आप फोन के अंदर ही एक्सेल में सारे फॉर्मूला इस्तेमाल कर पाएंगे। तो चलते दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज्यादा ना लेट करते हुए।
हमने एक्सेल को ओपन कर लिया है एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर और आपने इंस्टॉल नहीं किया होगा प्ले स्टोर से तो इंस्टॉल कर लीजिएगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को। तो चलते हैं आगे को और बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जब भी आप डेस्कटॉप से या आइकन से ओपन करेंगे फ़ोन के अंदर तो इस तरीके से आपका ओपन होगा। ओपन होने के बाद इसके बारे में बता दे रहा हूँ, जैसे यहाँ पर लिखा है बुक वन, बुक टू, जो भी लिखा है ये बुक के नाम लिखे हैं जो कि मैंने बना रखा है पहले से। जैसे इसमें अगर दिखाता हूँ, क्लिक करता हूँ तो देखिए ये सारे डाटा बना रखा हूँ, ठीक है। तो इसी तरीके से आप जानेंगे स्टेप बाय स्टेप वो भी डिटेल में कि एक्सेल है क्या, इसमें हम कैसे कैसे कर सकते हैं मोबाइल के अंदर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहले अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया होगा तो इंस्टॉल कर लीजिएगा प्ले स्टोर से। और दूसरी चीज़ है, आपको एक ईमेल आईडी डाल के या फ़ोन नंबर डाल के इसमें आपको अकाउंट क्रिएट करना है, लॉगिन करना है, बिल्कुल फ्री है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप स्टेप बाय स्टेप कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका एक पेज ओपन होगा। होने के बाद आपको सबसे पहले प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर काफ़ी सारे सीट ओपन हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए पहले से बना हुआ टोटल ऑल लिस्ट है, ठीक है, मेक अ लिस्ट, इस तरीके से आपका एक लिस्ट रेडी बना बनाया आपको मिलेगा, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम ये जानेंगे इसमें सीखना क्या है। सबसे पहले हम ब्लैंक वर्कशीट वर्कबुक को ओपन करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक शीट ओपन हो चुका है, ठीक है। अब इसमें करना क्या है देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हम जानेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले आपको ये जानना है, यहाँ पर जो लिखा है, यहाँ पर देखिए बुक तेईस, यहाँ पर जैसे आप सेव करेंगे अपना नाम लिखेंगे तो यहाँ पर एक दिन आपका नाम भी शो करेगा, ओके। अब इसके अंदर जाते हैं हम। सबसे पहले मैं आपको बता दूं स्टेप बाय स्टेप, जो आपको ये एबीसीडी दिख रहे हैं इसको कहते हैं कॉलम। ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर इंटरव्यू में भी पूछा जाता है, कहीं कहीं जगह क्वेश्चन भी आते हैं कि कॉलम किसे कहते हैं, रो किसे कहते हैं। तो आ जानेंगे हम ये, तो ये होता है कॉलम, ओके। और ये जो नंबर वाले हैं इसे कहते हैं रो, मतलब ये होता है रो मतलब हॉरिजॉन्टल, कॉलम मतलब वर्टिकल। और जो आप ये बॉक्स दिख रहे हैं इसे कहते हैं सेल, और एक से ज़्यादा हो उसे कहते हैं रेंज, या ग्रुप ऑफ सेल बोल लीजिए या रेंज बोल लीजिए, या इसे बॉक्स बोल लीजिए या सेल बोल लीजिए एक को, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या है देखिए, सबसे पहले हम जानेंगे यहाँ से, ये आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। तो क्लिक करते हैं यहाँ पर, फिर होम दिखाई दे रहा है, होम पे भी क्लिक करना है। और यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे home, insert, draw, formula, data, review, view. ये सारे क्या है, एक टैब है, जैसे home tab, insert tab, draw tab, formula tab. अब होम के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर ना मैं कुछ नंबर टाइप कर लेता हूँ पहले तो, या मान लीजिए मैं अपना नाम टाइप कर लेता हूँ रितेश, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे। अब हम होम के अंदर गए, किसके अंदर, होम में। अब होम में आने के बाद यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या है, यहाँ पर यहाँ पर आइएगा तो यहाँ पर लिखा है ग्यारह, ठीक है। तो इस पर ग्यारह पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप साइज बढ़ा सकते हैं, ठीक है, फॉन्ट साइज जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं बाईस करता हूँ तो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर साइज बढ़ गया। कम करना है तो इसी पे क्लिक करना है और यहाँ से आपका कम भी हो जाएगा। अब आते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देखिए जो कैलिब्री लिखा है यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर फॉन्ट आएगा, जो भी आप फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, सिंपल से इस पर जाना है और देखिए किस तरीके से वर्ड आप चेंज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर चेंज हो रहा है, ठीक है। सेम इसकी तरह से कई सारे आएंगे आपके फॉन्ट। यहाँ पर हम ये ले लेते हैं, देखिए फॉन्ट इस तरीके से चेंज हो गया, ठीक है। थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ये रहा। उसके बाद नीचे आते हैं, यहाँ पर लिखा है बी। बी मतलब यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, इस तरीके से आइटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, वर्ड को ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आ रहा है बॉर्डर, जैसे यहाँ पर मान लीजिए बॉर्डर लगाना है तो इसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से कीजिए क्लिक, यहाँ पर लिखा है ऑल बॉर्डर, ठीक है, साइड बॉर्डर, इस तरीके से आप बॉर्डर लगा सकते हैं। तो मैं बॉर्डर लगा दिया, मान लीजिए इस तरीके से बॉर्डर लग जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, जैसे यहाँ पर मैंने नाम लिख रखा है तो यहाँ पर आ रहा है फिल कलर, तो यहाँ पर अगर कलर फिल करता हूँ तो इस तरीके से बहुत सारे कलर होंगे जो फिल हो जाएंगे, ठीक है। अब फिर आते हैं हम इसी के अंदर, तो देखिए यहाँ पर लिखा है फॉन्ट कलर, मतलब जो वर्ड है वो कलर हो जाएगा। तो यहाँ पर कलर हम कर लेते हैं, जैसे यहाँ पर हम करते हैं रेड, तो ये रेड कलर हो गया, देखिए, ठीक है, इस तरीके से। अब नीचे चलते हैं, तो नीचे की ओर आएंगे हम, हाँ देखिए यहाँ पर आएगा सेंटर, इस तरीके से लेफ्ट सेंटर में, ठीक है। और ये क्या है, लेफ्ट, मिडल और राइट, इस तरीके से हम कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये रहा। उसके बाद आता है मर्ज। मान लीजिए कई सारे बॉक्स हैं, उस बॉक्स को एक बनाना है तो यहाँ से आप मर्ज कर सकते हैं, मर्ज एंड सेंटर। देखिए एक बॉक्स बन गया इस तरीके से, ठीक है। हटाना भी है तो इसी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर बढ़ते हैं वर्ब टेक्स्ट, ठीक है। या मान लीजिए यहाँ पर मैंने कुछ लिखा है, इसका वैसे कुछ काम नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आप डॉट लगा सकते हैं कुछ भी, अगर मान लीजिए मैं लिखता हूँ जैसे यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर इसका ज़्यादातर कोई यूजुअल नहीं है, ठीक है। यहाँ फॉर्मेट पेंटर, इस पर भी क्लिक कीजिएगा। जो देखिए कैसे इसमें है क्या, मैं आपको बता देता हूँ, एक मिनट। जैसे इसे मैं बैक करता हूँ, इसे बैक, ओके, हम्म, इसे हटा देते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने कलर किया, जैसे मैंने कलर किया, जैसे कलर हट गया, देखिए कैसे। अब इसको पहले मैं बैक करता हूँ, बैक कहाँ से करना है, देखिए यहाँ से बैक करना है, जो बना होगा वो पहले से आ जाएगा, ठीक है, ये आ गया, ठीक है। और वहाँ पर जाके मुझे हटा देना है उसको जो किया हूँ।
हट गया। अब देखिए ये कलर है, ये कलर मैं चाहता हूँ यहाँ पर आ जाए, तो क्या करना है, इस पर जाना है और फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आकर कर देना है क्लिक। देखिए सेम कलर हो गया, जहाँ जहाँ आप क्लिक कीजिएगा वो कलर होते जाएगा, तो इसे बोलते हैं फॉर्मेट कलर। इस पर क्लिक करूँगा ये बंद हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। सेम सेल स्टाइल, जिस स्टाइल में आप सेल लाना चाहते हैं उस स्टाइल में यह आ जाएगा इस तरीके से। नंबर फॉर्मेट, तो फॉर्मेट का नंबर आ जाएगा। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा कुछ भी, जैसे यहाँ पर मैंने लिखा कोई नंबर, ठीक है, नंबर लिखा, नंबर लिखने के बाद अब करना क्या है, इस पर जाओगे आप तो यहाँ पर फॉर्मेट आ जाएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से आप जो भी फॉर्मेट लेना चाहते हैं, जैसे कई बार डॉट डॉट आ जाते हैं तो ये डॉट डॉट आ सकता है और ऐसे डॉट डॉट हटा सकते हैं आप, ठीक है, इस तरीके से। जर्नल, नंबर, करेंसी, जिस करेंसी में आपको कन्वर्ट करना है, डाटा, टाइम, परसेंटेज, सारी चीज़ इसके अंदर आपका अवेलेबल है। आगे चलते हैं अब हम यहाँ पर ऑटो सम, मान लीजिए कोई सम करना है, नंबरों को जोड़ना है तो यहाँ से ऑटो सम कर सकते हैं। शॉर्ट फिल्टर लगा सकते हैं, फाइंड, किसी वर्ड को फाइंड करना है फाइंड कर सकते हैं, सिलेक्ट, सिलेक्ट रेंज कर सकते हैं। ये सारा काम किसके अंदर होगा, होम के अंदर, ओनली होम के अंदर। अब चलते हैं इंसर्ट में। इंसर्ट के अंदर आएगा तो यहाँ पर आ गया टेबल। आप टेबल ले सकते हैं, टेबल बना सकते हैं इस तरीके से क्लिक करके, जो भी आपको टेबल चाहिए। देखिए टेबल आ गया, जितना भी आप सेलेक्ट करेंगे वो टेबल आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। देखिए मैं आपको ना ये थोड़ा वाइट पेज इधर कर लेते हैं हम, ठीक है, इस पर जाएँ और इंसर्ट पे गए और ये टेबल, ये आ गया टेबल, और सेलेक्ट करता हूँ वो टेबल आता चला जाएगा। तो इस तरीके से हम टेबल ला सकते हैं इंसर्ट के अंदर जाके, ठीक है। सेम डाटा फॉर्मेटर, पिक्चर, यहाँ पर पिक्चर ला सकते हैं, इसमें भी पिक्चर ला सकते हैं, जो भी डेस्कटॉप पे पिक्चर होगा। शेप्स ला सकते हैं, जो भी आपको शेप्स चाहिए, यहाँ पर कई सारे शेप्स हैं। जैसे यहाँ पर देखिए ये सारे क्या हैं, शेप्स हैं। जैसे ये हार्ट है, अब मैं क्या किया, यहाँ पर देखिए हार्ट आ गया। इसको ना हार्ट को हम करते हैं छोटा, थोड़ा इसको नीचे इस तरीके से, ठीक है, ये रहा। अब इसके अंदर मान लीजिए नाम लिखना है तो क्या करना है, सेम एडिट दिखाई दे रहा है, इसके अंदर नहीं जाना, हमें जाना है इंसर्ट के अंदर ही। इस पर जाइएगा तो यहाँ पर ना फॉर्मेट का ऑप्शन आ रहा होगा, सॉरी इंसर्ट, ठीक है, इसमें जाइएगा, ओके, इस पर क्लिक करते हैं, ये रहा शेप्स स्टाइल, इस पर जाएगा तो ये इसमें कई सारे शेप्स स्टाइल आ जाएंगे, इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये देखिए स्टाइल आ गए, ठीक है, इस तरीके से, जिस तरीके से आपको चाहिए। तो मान लीजिए हमें ये लेते हैं इस तरीके का, तो ये आ गया, ठीक है। तो यहाँ से आप इंसर्ट में जाके यहाँ से आप शेप्स ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ टेक्स्ट बॉक्स है, चार्ट है, जैसे यहाँ पर गए चार्ट, कॉलम चार्ट चाहिए, पाई चार्ट चाहिए, जैसे हम ले लेते हैं यहाँ पर पाई चार्ट। जैसे अगर आप मार्कशीट होता है तो पाई चार्ट आराम से आता है, यहाँ पर ले लेते हैं पाई चार्ट। देखिए यहाँ पर पाई चार्ट शायद आ चुका है। अब यहाँ पर शो इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि कोई डाटा ही नहीं है, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पर कोई डाटा ले लेता हूँ, तो हम डाटा ले लेते हैं दोस्तों। इसको सबसे पहले हम हटाएंगे, कट, डिलीट। जैसे यहाँ पर ले लेता हूँ मैं छोटा सा एक, जैसे नेम, ठीक है, और यहाँ पर आर टी जो भी है, हम सिर्फ एग्जाम्पल के लिए ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम ले लेते हैं अ, बैक, हम्म, यहाँ पर ले लेता हूँ मैं हिंदी, ठीक है। नीचे आया नंबर कोई सा भी, ठीक है। अब ज़्यादा नहीं लेंगे हम, और इसी को कर लेते हैं सिलेक्ट, ठीक है। अब क्या करते हैं, सेम इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ से क्या हमें लेना था, चार्ट। यहाँ पर चार्ट ले लिए। अब ये आ गया पाई चार्ट, उसमें से हम कोई सा भी चार्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हमने ये ले लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर शो हो रहा होगा, देखिए हो रहा है ना। तो ये हो गया पाई चार्ट। इस तरीके से आप पाई चार्ट ला सकते हैं। तो इसको थोड़ा हम छोटा कर लेते हैं, काफ़ी बड़ा है। ये रहा, तो ये रहा दोस्तों पाई चार्ट। यहाँ पर देखिए आर आर डी दिखा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं, या हिंदी ओनली एक सब्जेक्ट है इस वजह से। तो इसको हम करते हैं डिलीट, कटा। अब क्या करना है, हम आते हैं होम इंसर्ट, तो थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं दोस्तों। तो ये देखिए इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आप धीरे धीरे कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा। अब क्या करना है, अब आते हैं हम इंसर्ट के अंदर। इंसर्ट के बाद हम आएंगे ड्रॉ के अंदर। तो ड्रॉ में कुछ नहीं है, सेम पेंसिल कलर वगैरह है जो भी आप ले सकते हैं, यहाँ से एड पेन कर सकते हैं। अब आते हैं हम फॉर्मूला के अंदर। फॉर्मूला में क्या है, जैसे मान लीजिए कोई देखिए फॉर्मूला है ऑटो सम, इसके अंदर काफ़ी सारे सम आ जाएंगे, इसमें भी जाएंगे financial, logic, text, data, time और लुकअप, रेफरेंस, ये सारे क्या है फॉर्मूला है। जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए यहाँ पर मैं एक शॉर्ट फॉर्मूला लेकर चल रहा हूँ, ठीक है। एक ही फॉर्मूला बताऊंगा, आप धीरे धीरे कर लीजिएगा। तो हम थोड़ा इसे जूम इन कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैंने कुछ नंबर टाइप किया, जैसे मैंने नंबर टाइप किया बस, उसके बाद हमने क्या किया, इक्वल लगाया और यहाँ पर लिखा सम। क्या लिखा हमने, सॉरी इसे कट करते हैं, इक्वल, ठीक है। और इस कीबोर्ड पे गए और यहाँ पर लिखेंगे sum, S U M. Sum क्या करता है, नंबरों को जोड़ता है। सम एक फॉर्मूला है, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर ब्रैकेट ओपन, सेम हम क्या करेंगे इसको कट और यहाँ तक इसको कर लेंगे सिलेक्ट और डाउन करके हम कर देंगे एंटर। तो देखिए यहाँ पर उन्नीस आया, सॉरी अठारह आया। जैसी बात चार और पाँच कितने होंगे, नौ और नौ नौ अठारह, इसलिए आंसर है अठारह। तो इस तरीके से फॉर्मूला का काम करता है, ठीक है। तो इसके अंदर सारे क्या है, फॉर्मूले ही हैं। जैसे हमने इसमें देखा तो इसके अंदर सारे फॉर्मूले ही हैं, ठीक है। और डाटा, ये आ गया डाटा, इसके अंदर डाटा शो करेगा जो भी आप बनाएंगे। तो अभी हमारे पास कोई डाटा है नहीं। रिव्यू है, इसके अंदर स्मार्ट लुकअप, ठीक है, शो कमेंट, जो भी आप कमेंट, मान लीजिए कोई सब्जेक्ट है उसके बगल में एक कमेंट दे रहे तो यहाँ पर कमेंट शो करेगा, वो भी हम ये आप कर लीजिएगा। अब आते हैं रिव्यू के अंदर, तो व्यू में भी ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर जूम इन जूम आउट कर सकते हैं और कुछ नहीं, और फ्रीज फेंस कर सकते हैं, जो कि मैं आपको इसके लिए एक स्पेशल वीडियो बना रखा हूँ, जो कि आप देख सकते हैं आराम से, या वीडियो के आइकन में या डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो आगे चलते हैं और भी हमको आपको कुछ बताते हैं। सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पर देखिए कीबोर्ड लाना कैसे है। ये आपका कीबोर्ड है, ठीक है। अब आपको सिर्फ नंबर वाला कीबोर्ड चाहिए तो उसके लिए क्या करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना, दो तीन बार ठीक है, दो तीन बार आप ऐसे इंटर कीजिएगा तो वो कीबोर्ड अपने आप शो हो जाएगा। देखिए आगे कीबोर्ड, और फिर से वो वाला कीबोर्ड लाना है तो ये यहाँ से क्लिक कीजिएगा तो ये कीबोर्ड आ गया इस तरीके से, ठीक है। और एंटर की बात रही, एंटर कैसे करना है, तो देखिए एंटर कैसे करना है, ये रहा एंटर का साइन, ठीक है। और जैसे हम computer में क्या करते हैं कि कंट्रोल के साथ इंटर करते हैं तो ऑटोमेटिक सबका आंसर ऑटोमेटिक आ जाता है। इसमें कैसे करना है, ठीक है, तो इसमें सिंपल सा है, इसमें कंट्रोल के साथ इंटर नहीं करना, लेकिन एक तरीका जिससे आप ऑटो फिल कर सकते हैं। कैसे देखिए, यहाँ पर जाइएगा, मान लीजिए मैंने लिखा एक दो और उसको नीचे तक लाना है, ठीक है, तो इसको सिलेक्ट करना है, यहाँ पर फिल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और सेम आपको नीचे तक सिलेक्ट कर लेना है। सेम कोई से भी अगर आप फॉर्मूला लगाते हैं तो इसी तरीके से आपको फॉर्मूला को भी फिलअप करना है ताकि ऑटोमेटिक आंसर आ सके, ठीक है। तो दोस्तों आशा करूँ कि आपको वीडियो समझ में आएगा, समझ आए तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और चलते हैं अब आपको सेव करके बताते हैं सेव कैसे किया जाता है। तो सेव करने के लिए क्या करना है, सेम इस पर जाना है, ठीक है, सेव एस या सेव पे क्लिक करना है, ठीक है, आपको जिसमें भी डालना है। अब यहाँ पर जैसे रिकमेंड, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं चूज फाइल और इसमें किसके अंदर करना है, दिस डिवाइस, ब्राउजर या ऐड, तो हम दिस डिवाइस के अंदर कर लेते हैं। यहाँ पर नाम लिख देते हैं जो भी हमें नाम लिखना है, तो नाम लिखता हूँ मैं यहाँ पर, जैसे मैं लिख लेता हूँ शिक्षा, ठीक है, बस ओनली शिक्षा, और जो भी नंबर डालना है एक्स वाई जेड डाल दिया। और यहाँ पर हम इस डिवाइस को सिलेक्ट करके और डॉक्यूमेंट में गए और यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिए। ये हो गया डाटा हमारा सेव। तो दोस्तों इस तरीके से आपको करना है। तो दोस्तों आशा करूँ कि आपको वीडियो पसंद है, पसंद है तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें, और ज़्यादा से इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके यार दोस्त फ्रेंड सब सीख सके फ़ोन के अंदर ही। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।